नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं भुट्टी की मछली बनाने। जो हमारे तरफ़ बारिश बहुत ही तगड़ी सी हो रही थी तो खेतों में जो है मछलियाँ आ गई हैं। तो घर वाले लोग जा कर के इस मछलियों को पकड़ के ले आए हैं। ये मछली जो है बारिश के मौसम में ही ज़्यादा मिलती हैं तो इसको अब हम धुल करके साफ़ कर लेते हैं। तो देख सकते हैं इसको हमने धुल के साफ़ कर लिए हैं और अब इसमें हमने डाल दिए हैं एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देते हैं और एक चम्मच जो है सरसों का तेल डाल देंगे। इससे ये होता है कि मछलियाँ जब हम मिला करके रखते हैं तो मछलियाँ जो है टाइट बनी रहती हैं तो फ्राई करने में हमें बहुत ही आसानी होती है। तो इसको हम अच्छी तरीके से मिला करके तैयार कर लेते हैं। और जो बारिश के मौसम में मछलियाँ आती हैं तो बहुत ही साफ़ सुथरी होती हैं, इसको ज़्यादा धुलना भी नहीं पड़ता है इसमें कबाड़ भी नहीं ज़्यादा होती हैं। तो देख सकते हैं इसको हम अच्छी तरीके से मिला के तैयार कर लिए हैं और अब इसे हम रख देते हैं दस मिनट के लिए रेस्ट पे। तब तक के लिए इसमें कुछ मसाले डालने के लिए हम ले लेते हैं। तो मसाले में हमने ले रखे हैं सरसों, जीरा, काली मिर्च, धनिया और लहसुन की कलियाँ हम ले रखे हैं। और अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ और मसाले। तो अब इसमें हम डाल देते हैं बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और ये हमने जायफल का टुकड़ा थोड़ा सा डाल दिए हैं, दो तीन लौंग, दालचीनी का टुकड़ा और अब इसमें हम तीन चार जो है लाल मिर्च सूखे डाल दिए हैं, दो छोटे छोटे टुकड़े जो है अदरक के डाल दिए हैं। अब इसको हम पीस करके तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं तेल हमने कढ़ाई में रख दिए थे गरम होने के लिए, तेल गरम हो चुके हैं। अब इसमें मछलियों को हम डाल करके फ्राई कर लेंगे। मछलियों को जो है फ्राई कर लेंगे तो इसमें कांटे का भी पता नहीं चलता, क्योंकि मछलियाँ जो है बहुत ही छोटी हैं, यानी हम लोगों की उंगलियों भर भर की मछलियाँ हैं। तो इसे आप चाहें तो इसी तरीके से आसानी से खा सकते हैं, इसे बच्चे भी बहुत ही आसानी से खा लेंगे। तो देख सकते हैं एक साइड जो है फ्राई हो चुकी है, अब इसको हम पलट लेते हैं। तो इसको हम अच्छी तरीके से ही फ्राई करके तैयार करेंगे। तो देख सकते हैं एक साइड जो है हो चुकी है, इसको हमने पलट लिए हैं। और जब मछलियों को हम निकाल लेंगे फ्राई करके, और जब ये मछलियाँ ठंडी हो जाती हैं तो ये खुद ही अपने आप ही इसको हम अलग करेंगे तो आसानी से अलग हो जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। तो देख सकते हैं हमने दूसरे साइड भी फ्राई कर लिए हैं और जो बची हुई मछलियाँ उसको भी हम फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। और फिर से इसमें हमने दो तीन चम्मच तेल डाल दिए थे और इसमें हम डाल दिए हैं मेथी। तो मेथी चटक गई थी तो इसमें हमने जो मसाले पीसे थे उसको भी अब इसमें हम डाल दिए हैं और इसको हम अच्छी तरीके से चलाते हुए भून करके तैयार करेंगे। तो इसको हम मिक्स कर लेते हैं।
तो इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसको हम मसालों को जो है भून लेंगे। तो इसमें ज़्यादा कुछ अलग से मसाले हम नहीं डालेंगे। बस इसमें हम एक चम्मच जो है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे जिससे कलर के लिए, और थोड़ी सी हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। और अब इसको हम मिक्स करते हुए अच्छी तरीके से भून करके तैयार करेंगे। अब मसाले जो है हमने सिलबट्टे से ही पीस के तैयार किए थे, तो मछलियों में तो स्वाद आना ही आना है। तो मसालों को जो है हम अच्छी तरीके से भून करके तैयार कर लेते हैं। और ये बारिश वाली जो मछलियाँ होती हैं तो वैसे भी बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो देख सकते हैं जो मसाले हमने भून के तैयार कर लिए थे, अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो पानी अपने हिसाब से जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उसी हिसाब से आप पानी डाल दीजिए। और अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करके तैयार कर लेते हैं। अगर लगेगा तो पानी इसमें थोड़ा सा और डाल देंगे। तो इसको हम मिक्स करके अच्छी तरीके से यानी मिला लेते हैं मसालों को, क्योंकि जो मसाले भुने होते हैं ना तो थोड़े से एक में चिपके चिपके से होते हैं, यानी गुठलियाँ से होती है, तो उसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लिए हैं। और अब इसमें हम डाल देते हैं फ्राई की हुई मछलियाँ। देख सकते हैं एकदम अलग हो गई हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर इस तरीके से आप मछलियाँ बनाएंगे तो आपको बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं आने वाली है। तो इसको हम अच्छी तरीके से हम मिला कर के इसको हम पकाएंगे। तो मुझे थोड़ी सी ग्रेवी कम लग रही है, थोड़ा सा इसमें मैं पानी और डाल दूँगी, बहुत ही थोड़ा सा ही डालूँगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ। अब इसको मैं कवर करूँगी। तो कवर करने से पहले इसमें मैं स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देती हूँ ग्रेवी में। और अब इसे मैं कवर करके पका लूँगी। इसको बस इतना ही पकाना है कि जितना मसाले जो है अच्छी तरीके से पक जाएं। तो देख सकते हैं मछली जो बहुत ही अच्छी तरीके से पक करके तैयार रखी है, ज़्यादा हमें पकाना नहीं है। मैंने इसको मुश्किल से मुश्किल पंद्रह मिनट ही पकाई हूँ। और अब मैं गैस को फ्लेम को बंद कर लूँगी, इसको मैं सर्व कर लूँगी। तो मैंने चावल ले रखी हूँ और चावलों के बीच में मैं इसको सर्व कर लेती हूँ, क्योंकि ये चावल के साथ जो मछलियाँ हैं खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो इसमें जितनी आ सकती हैं उतनी मछलियों को मैं सर्व कर ले रही हूँ।
तो देख सकते हैं, देखने में कितनी सुंदर लग रही है, खाने में तो टेस्टी है ही है। तो अगर आपको ये मछली की रेसिपी पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कोई कमियाँ है तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं एक नई एक पुरानी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।